बच्चों, ये हमारा Insurance claim का आज थर्ड सेशन है। आपको याद होगा लास्ट टू सेशंस में हमने केस वन और केस टू डिस्कस करा था लॉस ऑफ स्टॉक पॉलिसी का, और दोनों सेशन में हमने एक एक क्वेश्चन भी सॉल्व करा था। ये जो आज हमारा अभी करंट सेशन है, इसके अंदर हमें दो प्रैक्टिकल क्वेश्चन सॉल्व करने हैं और दोनों ही क्वेश्चन थोड़े अलग प्रकार के, थोड़े टफ हैं, और दोनों का जो मैं प्रेजेंटेशन आपको देने वाला हूँ वो स्टडी मटेरियल से थोड़ा डिफरेंट होगा। Institute की वेबसाइट पे जो Institute का अपना स्टडी मॉड्यूल है उसमें जो उन्होंने सॉल्यूशन दिया है, आंसर तो ऑब्वियसली मैच करेगा मेरा भी और Institute के बुक का भी, लेकिन उनका प्रेजेंटेशन बेस्ट है, बढ़िया है, लेकिन जो प्रेजेंटेशन मैं दूंगा वो भी बहुत बढ़िया है और वो आसान होगा आपके लिए समझना। तो थोड़ा सा प्रेजेंटेशन अलग होगा लेकिन आंसर सेम आएगा और आपको ये आसानी से समझ में भी आएगा बच्चों। लेकिन दोनों क्वेश्चन थोड़े अलग है, थोड़े टफ क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस और क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस। चलिए पहले क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन देखिएगा बच्चों। A fire occurred on fifteenth September two thousand thirteen on in the premises of Sen and Company. From the following figures, calculate the amount of claim to be lodged with the insurance company for loss of stock. Fire occurred on fifteenth September two thousand thirteen. चलिए हर एक चीज़ ना देखिए, जो इंपॉर्टेंट बातें उन पे थोड़ा सा ध्यान देते हुए चलिए। ये बताइए फायर कब अकर्ड हुई? पंद्रह सितंबर दो हज़ार तेरह को। अच्छा, नाम क्या है बिजनेस का, कंपनी का नाम क्या है या बिजनेसमैन का नाम क्या है? Sen and company. आपको इसमें कैलकुलेट क्या करना है? अमाउंट ऑफ क्लेम जो वो लॉन्च करेंगे इंश्योरेंस कंपनी पर, राइट। अब जरा देखिएगा, पंद्रह सितंबर दो हज़ार तेरह को आग लगी। अब देखिए स्टॉक दे रखा है बच्चों एक जनवरी दो हज़ार बारह का, इसका मतलब इस क्वेश्चन में ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो नहीं दे रखा होगा। क्यों? क्योंकि करंट ईयर जिसमें आग लगी है वो तो दो हज़ार तेरह है और ये ओपनिंग स्टॉक कब का है? दो हज़ार बारह का, वो भी एक जनवरी दो हज़ार बारह। इसका मतलब एक हिंट हमें और मिल गया कि यहाँ ये जो कंपनी है, ये जो बिजनेसमैन है सेन एंड कंपनी, ये फॉलो करते हैं कैलेंडर ईयर। अगर ये कैलेंडर ईयर फॉलो ना करते और फाइनेंशियल ईयर करते तो ओपनिंग स्टॉक एक अप्रैल का होता है, ये एक जनवरी है, इसका मतलब कैलेंडर ईयर। और लास्ट करंट ईयर दो हज़ार तेरह है, लास्ट ईयर दो हज़ार बारह था, दो हज़ार बारह का ओपनिंग स्टॉक चालीस हज़ार है। इसके बाद स्टॉक ऑन एक जनवरी दो हज़ार तेरह, अरे भाई एक जनवरी दो हज़ार तेरह मीन्स इकतीस दिसंबर दो हज़ार बारह, तो पिछले साल का ओपनिंग स्टॉक है फोर्टी थाउजेंड, करंट ईयर का ओपनिंग स्टॉक है सिक्सटी थाउजेंड, और जो बच्चों करंट ईयर का ओपनिंग स्टॉक है वही तो लास्ट ईयर का क्लोजिंग स्टॉक रहा होगा। तो लास्ट ईयर का हमें ओपनिंग क्लोजिंग स्टॉक दोनों दे रखे हैं। इसके बाद last year purchases in two thousand twelve eighty thousand, last year का परचेजेज है ये। इसके बाद परचेजेस फ्रॉम वन वन टू thousand twelve, नहीं ये गलत है भाई, ये थर्टीन होना चाहिए, परचेजेस फ्रॉम 1 जनवरी 2013 से फिफ्टींथ सितंबर, हाँ अब से ये 2013 होगा ना, करंट ईयर 2013 है। Purchases from 1/1/2013 to fifteenth September 2013 1,76,000। Current year में जो बिजनेस चला वो चला 8 महीने 15 दिन, 1 जनवरी से 15 सितंबर काउंट कर लीजिए आप, 8 महीने, 1 जनवरी से 31 अगस्त 8 महीने और 15 दिन सितंबर के। तो बच्चों करंट ईयर में 8 महीने 15 दिन बिजनेस चलने के बाद प्रीमाइसिस में आग लग गई और स्टॉक जल गया, तो ये 8 महीने 15 दिन का परचेजेस है 1,76,000। सेल्स इन 2012 1,20,000, ये पिछले साल की सेल्स है। और सेल्स फ्रॉम 1 जनवरी 2013 से 15 सितंबर 2013 करंट ईयर के 8.5 महीने की सेल्स है 2,10,000। पिछले पूरे साल का डाटा दे रखा है, करंट ईयर के 15 सितंबर यानी कि 8 महीने 15 दिन का डाटा दे रखा है। बहुत बढ़िया। अब नीचे पढ़िएगा, अब जो नीचे पैराग्राफ है ये इस क्वेश्चन को बिल्कुल अलग कर देता है। अब ये नॉर्मल क्वेश्चन नहीं रहा, देखिए अभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट हो गया बच्चों। During the current year, current year में क्या हुआ, during the current year cost of purchase has risen by 10% above last year, last year's level. जो परचेजेस का प्राइस है, परचेजेस नहीं बच्चों, परचेजेस तो इंक्रीज होगी, हमारा बिजनेस बढ़ेगा तो हम परचेजेस भी बढ़ाएंगे, अपनी सेल्स बढ़ेगी हमारी। परचेजेस नहीं बढ़ी, इस लाइन का गलत मतलब नहीं निकालिएगा। इस लाइन का मतलब ये नहीं है कि परचेजेस बढ़ गई, परचेजेस का प्राइस बढ़ गया। वो जो हम बाजार से माल परचेस करते थे बेचने के लिए वो महंगा हो गया, महंगा, वो 10%, हाँ 10%, 10% महंगा हो गया। तो परचेजेस नहीं बढ़ी, परचेजेस तो बढ़ी हैं लेकिन परचेजेस का प्राइस बढ़ा है 10% से। अब इसका असर पड़ेगा जीपी पर। तो मुझे बताओ, अगर परचेजेस का प्राइस बढ़ जाए, अगर मा, माल जो हम परचेस करते हैं वो महंगा हो जाए, क्या इससे हमारा जीपी कम नहीं हो जाएगा? राइट। देखिएगा, तो हमें अपनी सेलिंग प्राइस को भी बढ़ाना पड़ेगा। अब देखिएगा, selling prices have gone up by 5%। अच्छा, हमने सेलिंग प्राइस को भी बढ़ा दिया, परचेजेस का प्राइस बढ़ा है 10%, लेकिन हमने कंपैरेटिवली सेल्स प्राइस 10% नहीं बढ़ाया, क्योंकि अगर हम सेलिंग प्राइस भी इतना ही बढ़ा देंगे तो शायद बाजार में हमारे प्रोडक्ट की डिमांड कम हो जाए। तो बाजार को ध्यान में रखते हुए, कंपटीशन को ध्यान में रखते हुए, परफेक्ट कॉम्पिटिटिव मार्केट को ध्यान में रखते हुए हमने सेलिंग प्राइस को कंपैरेटिव, कंपैरेटिवली उतने परसेंट से नहीं बढ़ाया जिस परसेंटेज से परचेजेस का प्राइस बढ़ा है, राइट। आगे देखिएगा, salvage stock, salvage value of stock after fire was rupees 4000। आग लगने के बाद जो माल हम बचा पाए वो 4000 का है। एक बात मैंने इसमें नोट करी, आपने भी करी होगी, कहीं पर भी अमाउंट ऑफ पॉलिसी नहीं दे रखा। अब ये क्लेम का अमाउंट भी जानना चाहते हैं, कि जी क्लेम बताओ, आप क्लेम कैसे निकालें, अमाउंट ऑफ पॉलिसी तो आपने दिया नहीं। समझ जाइए ना कि जो लॉस आप निकालेंगे वही क्लेम का अमाउंट होगा। समझ जाइए ना कि इस क्वेश्चन में एवरेज क्लॉज नहीं लगेगा, क्योंकि एवरेज क्लॉज के लिए ज़रूरी है कि अमाउंट ऑफ पॉलिसी गिवन हो। नहीं दे रखा तो नहीं दे रखा, तो बस आप लॉस का अमाउंट निकाल दीजिए और ये एज्यूम करिए कि जितना लॉस हुआ है इतना ही क्लेम हम इंश्योरेंस कंपनी में लॉन्च करेंगे। यही उन्होंने क्वेश्चन में पूछा भी है। चलिए अब देखिए थोड़ा सा टफ सॉल्यूशन के लिए तैयार हो जाइए आप। ये जो लास्ट का पैराग्राफ है ना, ये ड्यूरिंग से लेकर ये चार हज़ार तक, चलिए यहाँ पाँच परसेंट तक, ये टफ है। ये जो डेढ़ लाइन ड्यूरिंग से लेकर गॉन अप बाय फाइव परसेंट तक, ये डेढ़ लाइन अजीब सी हो गई कि परचेजेस का प्राइस टेन परसेंट से राइज कर गया और selling price gone up by five percent. इसका इंपैक्ट पड़ेगा, इसका इफेक्ट पड़ेगा ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो पर। चलिए एक काम करते हैं, जो आसान है पहले वो कर लें। पहले पिछले साल का ट्रेडिंग अकाउंट बनाकर एक काम खत्म करते हैं। पांच स्टेप्स आपको लेने होते हैं, इसमें से एक स्टेप तो कम हो गया है कि एवरेज क्लॉज नहीं लगेगा, अमाउंट ऑफ क्लेम के लिए आपको एवरेज क्लॉज नहीं लगाना। चलिए एक स्टेप कम हुआ, बचे चार। चार में से पहले दो पर इस लास्ट पैराग्राफ का कोई असर नहीं होगा। कौन से दो स्टेप हैं वो? पहले पिछले साल का ट्रेडिंग अकाउंट और पिछले साल का ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो, उसका इससे कोई ताल्लुक नहीं है। जो प्राइस बढ़ा है, परचेज प्राइस दस परसेंट, सेलिंग प्राइस पाँच परसेंट, ये तो करंट ईयर में हुआ है। तो पहले आप बनाइए लास्ट ईयर का ट्रेडिंग अकाउंट जल्दी से। पिछले साल का ट्रेडिंग अकाउंट बनाने में हमें किसी तरह का कोई भी दिक्कत नहीं आना चाहिए। लिखिएगा टू ओपनिंग स्टॉक, हाँ जी कितना, फोर्टी थाउजेंड। क्वेश्चन देखते रहिए बच्चों। टू परचेजेस कितना बच्चों, एटी थाउजेंड। इसके बाद कोई और एक्सपेंस है, कुछ नहीं है। बाई सेल्स कितना, one lakh twenty thousand. Closing stock दे रखा है साठ हजार। ये पूरा ही दोबारा लिखूंगा। बाय क्लोजिंग स्टॉक साठ हजार। बस बच्चों ग्रॉस प्रॉफिट निकाल दो। टोटल वन एट्टी आ रहा है बच्चों, ठीक है। वन एट्टी में से क्रेडिट में से डेबिट को माइनस करो, डेबिट का टोटल है वन ट्वेंटी। आराम से आपको समझ में आ रहा होगा सिक्सटी थाउजेंड प्रॉफिट आ गया, साठ हज़ार जीपी आया बच्चों। Trading account complete last year का, थोड़ा स्पीड से बनाओ, इसमें कुछ था ही नहीं करने के लिए, इन्फॉर्मेशन दे रखी थी, जीपी निकाल दिया। अब निकालो जीपी रेशियो। चलो स्टेप टू वर्किंग नोट्स में कर लेते हैं। Calculation of gross profit ratio, Calculation of gross profit ratio, formula बोलो। Gross profit ratio is equal to, is equal to gross profit upon net sales multiply by 100। बताओ बच्चों जीपी कितना निकाला अभी आपने? 60,000। सेल्स कितनी थी बच्चों? सेल्स कितनी थी? 1,20,000। जीपी 50% आ गया, 50% आया जीपी रेशियो, राइट। अब आ जाइए आप, इसके बाद जब आपने पहला स्टेप करा, पिछले साल का ट्रेडिंग अकाउंट बनाया, वहाँ से ग्रॉस प्रॉफिट निकाला, फिर स्टेप 2 से आपने ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो निकाल लिया। अब आ जाइए करंट ईयर के 8 महीने 15 दिन वाले मेमोरेंडम ट्रेडिंग अकाउंट पर, राइट। चलो बच्चों क्या लिखेंगे? Memorandum trading account for the period starting from 1 January 2013 and ending on 15 September 2013। ये है जी करंट ईयर का 8 महीने 15 दिन का मेमोरेंडम ट्रेडिंग अकाउंट, जिससे आपको क्लोजिंग स्टॉक निकालना है, या ये कहिए कि वो स्टॉक निकालना है जो अवेलेबल था आग लगने वाले दिन। सबसे पहले लिखेंगे ओपनिंग स्टॉक, जो लास्ट ईयर का क्लोजिंग स्टॉक है वही तो करंट ईयर का ओपनिंग स्टॉक होगा। टू ओपनिंग स्टॉक साठ हजार, साठ हजार बच्चों, राइट। इसके बाद परचेजेस, देखो करंट ईयर 8 महीने 15 दिन की परचेजेस 1,76,000 दे रखी है बच्चों, 1,76,000। सेल्स दे रखी है 2,10,000, दो लाख दस हजार, 2,10,000, राइट। अब यहाँ पर आपको रुकना ही पड़ेगा, अब कुछ नहीं हो सकता। अब आप क्या करेंगे, जीपी रेशियो 50% लगाएंगे सेल्स पर। चलिए ठीक है, 2,10,000 पे 50% जीपी रेशियो लगा के प्रॉफिट निकाल देते हैं जी, वो आ जाएगा 1,05,000। सेल्स का 50% दो लाख दस का आधा 1,05,000 ग्रॉस प्रॉफिट आ जाएगा। It will be wrong, definitely wrong. Reason, question का लास्ट पैराग्राफ, आखिर की डेढ़ लाइन, लास्ट पैराग्राफ की first one, one and half line देखिएगा आप, जो मैंने मार्क करी थी, ये रही देखिए, ये देखिए ड्यूरिंग से लेकर 5% तक। बात को समझिएगा, टू लाख टेन थाउजेंड का फिफ्टी परसेंट नहीं निकाल सकते, क्योंकि ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो अप्लाई करने के लिए बहुत ज़रूरी था कि सभी प्राइसेस, सभी चीज़ें कांस्टेंट रहती। कैसे रहती? कांस्टेंट, शांत रहती, स्थिर रहती, स्थिर, एकदम स्थिर। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। परचेस प्राइस दस परसेंट से राइज कर गया, महंगाई हो गई, परचेस प्राइस टेन परसेंट से राइज करा तो हमने सेलिंग प्राइस को भी फाइव परसेंट से बढ़ाया, तो जीपी तो भूकंप की तरह, जैसे जीपी के ऊपर भूकंप आ गया हो, अर्थक्वेक आ गया, ऐसे हिल गया, सारा ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो सब डैमेज हो गया। जीपी रेशियो मैं कैसे लगा दूं फिफ्टी परसेंट, मुझे बताइए ना। सामान महंगा हो रहा है, आप कह रहे हैं वही फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट होगा। अब नहीं लग सकता जीपी इस पर पचास परसेंट। अब दो लाख दस हज़ार का मैं फिफ्टी परसेंट जीपी निकालकर क्लोजिंग स्टॉक नहीं निकाल सकता, इम्पॉसिबल। और आप समझिए, कॉमन सेंस यूज करिए, जब आपके प्राइसेस बढ़ रहे हैं, सेलिंग प्राइस बढ़ रहा है और परचेस प्राइस इंक्रीज हो रहा है अलग अलग रेट से, तो जीपी सेम कैसे रह जाएगा? अब क्या करूं, अब मुझे वर्किंग में जाना होगा। Institute ने अपने मॉड्यूल में डबल कॉलम ट्रेडिंग बनाकर उसे प्रेजेंट करा, समझाया, बढ़िया, अच्छा लग रहा है और समझ में आ भी रहा है, लेकिन मैं आपको थोड़ा और अलग तरीके से आसान करके करा रहा हूँ। मैं अपनी बात कह के ख़त्म कर चुका हूँ कि मैं यहाँ पर क्लोजिंग स्टॉक या stock available on the date of fire नहीं निकाल सकता। रीज़न क्योंकि मुझे ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो तो मालूम है फिफ्टी परसेंट, लेकिन वो अब अप्लाई नहीं होगी। क्यों? क्योंकि प्राइसेस हिल गए, प्राइसेस हिल गए, प्राइस परचेज का भी बढ़ गए और सेल्स के भी बढ़ गए और अलग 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 रेट से बढ़ा, अलग अमाउंट भी अलग अलग है। तो अब यहाँ पर वो जीपी रेशियो तो नहीं रही जो पहले थी। अब मैं एक काम करता हूँ, मैं थोड़ा सा पीछे की तरफ वापस जाता हूँ। मैं एक काम करता हूँ, वर्किंग नोट में ये एज्यूम करता हूँ, वर्किंग नोट में जाकर, वर्किंग नोट्स में आकर ये एज्यूम करता हूँ कि अगर परचेस प्राइस दस परसेंट से नहीं बढ़ता और सेल्स पाँच परसेंट से जो बढ़ी है वो नहीं बढ़ती तो क्या होता, राइट। अब मैं वर्किंग नोट्स में एक अकाउंट और बना रहा हूं, ट्रेडिंग अकाउंट, ये मानकर कि ना सेलिंग प्राइस बढ़ा ना परचेस प्राइस बढ़ा, और फिर निकालता हूं स्टॉक। देखिएगा आप, ट्रेडिंग अकाउंट, मैं ये एज्यूम कर रहा हूं कि कुछ नहीं हुआ, कोई सेलिंग प्राइस नहीं बढ़ा, कोई परचेस प्राइस नहीं बढ़ा। चलिए अब बताइए कि करंट ईयर में आठ महीने पंद्रह दिन, एक जनवरी 2013 से पंद्रह सितंबर 2013 तक क्या हुआ। सबसे पहले ओपनिंग स्टॉक साठ हजार, परचेजेस। अब परचेजेस कितना दे रखा है बच्चों, एक लाख छिहत्तर हजार। आप एज्यूम करिए, देखिए परचेजेस का प्राइस इन आठ महीने पंद्रह दिन की परचेजेस one lakh seventy six thousand है, लेकिन ये तब है जबकि परचेज का प्राइस टेन परसेंट से राइज करा है। आप एज्यूम करिए कि राइज नहीं करा, अब राइज नहीं करा तो प्राइस क्या होता? 110 से डिवाइड और 100 से मल्टीप्लाई। क्यों करा मैंने ऐसे? बच्चों, जो पिछले साल परचेज प्राइस था उसके कंपैरिजन में इस साल परचेज प्राइस 10% से राइज करा है। इसका मतलब जो सामान इस साल परचेज करा है करंट ईयर में, जो माल परचेज करा है वो 10% महँगा परचेज करा है। अगर मैं लास्ट ईयर से कंपेयर करूँ, अगर मैं लास्ट ईयर के परचेज प्राइस को 100 मानूं तो इस साल का परचेज प्राइस 110 हो गया। तो मैंने क्या करा, 1,76,000 जो इस साल का परचेज है जो 10% ज़्यादा है उसे मैंने 110 से करा डिवाइड और 100 से करा मल्टीप्लाई, तो ये परचेज पिछले साल वाले प्राइस पे कन्वर्ट हो गई। बच्चों, मैं इंक्रीमेंट का इफेक्ट ख़त्म कर रहा हूँ अभी ज़रा टेम्परेरी बेसिस पर। तो ये आएगा 1,60,000, राइट। इसी को उन्होंने Institute ने मॉड्यूल में बना, मॉड्यूल में इसी तरह से है, लेकिन बस वो कंबाइन करके बनाया डबल कॉलम, मैं अलग-अलग करके दिखा रहा हूँ, बस इतनी सी बात है। बाय सेल्स, अब सेल्स इन 8 महीने 15 दिन की 2,10,000 है और ये अपने ओरिजिनल सेलिंग प्राइस से 5% ज़्यादा है। अगर मैं पिछले साल के सेलिंग प्राइस को 100 मानूं तो इस साल का सेलिंग प्राइस 105 हुआ, तो मैं इस साल की सेल्स को जो कि 5% ज़्यादा प्राइस पर है 105 से करूंगा डिवाइड और 100 से करूंगा मल्टीप्लाई, तो इस साल की सेल्स लास्ट ईयर के रेट पर कन्वर्ट हो जाएगी और ये बनेगी 2 लाख। ऐसा कर कर मैंने क्या करा, परचेज प्राइस को जो करंट ईयर का इंक्रीमेंट के साथ था उसे भी लास्ट ईयर के अकॉर्डिंग कर दिया और सेल्स को भी 5% कम करके लास्ट ईयर के अकॉर्डिंग कर दिया। अब जब ये सब कुछ इस साल की परचेज और इस साल की सेल्स पिछले साल के अकॉर्डिंग हो गई तो अब पिछले साल का जीपी रेशियो आराम से लग सकता है। अब वो पिछले साल का जीपी रेशियो मैंने अभी निकाल के आपको दिखाया था 50%, अब मैं लगा सकता हूँ क्योंकि अब मैंने प्राइसेस को रिवर्स करके वापस लास्ट ईयर वाला बना दिया। टू ग्रॉस प्रॉफिट, सेल्स कितनी हो गई 2 लाख का 50%, ये होगा बच्चों 1 लाख, 1 लाख जीपी आ गया। अब मैं इसको यहाँ पर क्लोज करूंगा, 60 प्लस 160 प्लस 2 लाख 1 लाख, ये बनेगा three lakh twenty thousand, three, तीन लाख बीस हज़ार। सेम टोटल बच्चों यहाँ लिख दो 3,20,000। डिफरेंस से क्लोजिंग स्टॉक निकालो, एक लाख बीस आ जाएगा।
एक लाख बीस हज़ार। आंसर तो आ गया बच्चों, एक लाख बीस आंसर नहीं है लेकिन आंसर आ जाएगा आराम से। मैं, मैंने जो क्लोजिंग स्टॉक निकाला है ना आठ महीने पंद्रह दिन बाद का एक लाख बीस, ये पिछले साल के रेट के हिसाब से है। अब मैं इसे इस साल के रेट के हिसाब से करूँगा। अभी रुक जाओ, एक लाख बीस आ गया ना। अब मैं इससे चाहूँ तो यहीं वर्किंग में <clears throat> आंसर निकाल सकता हूँ, लेकिन एक फॉर्मेलिटी के ऊपर अकाउंट बना हुआ है तो अकाउंट पूरा कर देते हैं। अब ज़रा समझिएगा, अब ये वो करंट सिचुएशन आ गई, ये मेमोरेंडम ट्रेडिंग अकाउंट है, ये लिखा हुआ है देखिएगा, memorandum trading account for the period starting from एक जनवरी तेरह एंड एंडिंग ऑन पंद्रह सितंबर तेरह। देखिए <clears throat> टू ओपनिंग स्टॉक साठ हज़ार ये मानते हैं आप, परचेजेस ये आठ महीने पंद्रह दिन की एक्चुअल परचेज वन लाख सेवेंटी सिक्स ये मानते हैं आप, जो दस परसेंट ज़्यादा प्राइस पर है, राइट। सेल्स भी मैंने दो लाख दस ओरिजिनल लिखी जो पाँच परसेंट ज़्यादा प्राइस पर है। अब रुक जाइए, अब देखिएगा, अभी अभी मैंने आपको नीचे इन प्राइसेस को रिवर्स करके पिछले साल के अकॉर्डिंग क्लोजिंग स्टॉक एक लाख बीस हज़ार निकाल के दिखा दिया। ऊपर वापस आइए, अगर मैं, अगर ये जो मैंने नीचे अभी बना के दिखाया ट्रेडिंग अकाउंट, कि अगर प्राइसेस में परिवर्तन ना आता, प्राइसेस में परिवर्तन ना आता तो क्लोजिंग स्टॉक कितना होता? एक लाख बीस हज़ार। अभी तो निकाला है आपने, ये रहा देखिए, एक लाख छिहत्तर हज़ार की परचेज को मैंने एक लाख साठ करा, दस परसेंट दोबारा से कम करा, सेल्स को जो पाँच परसेंट से ज़्यादा थी उसे कम करा और एक लाख बीस क्लोजिंग स्टॉक निकाल दिया, ये रहा। ठीक है, ऊपर वापस आइए, यहाँ पर आ जाइए, by stock available on the date of fire. मुझे एक बात बताइए, ये जो क्लोजिंग स्टॉक होता है ये कॉस्ट पर होता है ना, कॉस्ट पर। Closing stock, opening stock, purchase सब किस पर होती है? कॉस्ट पर। एक लाख बीस हज़ार जो क्लोजिंग स्टॉक है आग लगने वाले दिन, ये वो वाला प्राइस है जो लास्ट ईयर के अकॉर्डिंग है। जानते हैं लास्ट ईयर से करंट ईयर में, लास्ट ईयर से करंट ईयर में, पिछले साल से इस साल में क्या कमाल हुआ है पता है? इतना हुआ है कि परचेज प्राइस दस परसेंट से बढ़ा है। तो यार आंसर तो आ गया। अगर आग लगने वाले दिन क्लोजिंग स्टॉक एक लाख बीस हजार है लास्ट ईयर के प्राइस से, लास्ट ईयर के प्राइस के अकॉर्डिंग क्लोजिंग स्टॉक एक लाख बीस है, तो इस ईयर के प्राइस के, इस ईयर के प्राइस के अकॉर्डिंग कितना होगा? दस परसेंट ज़्यादा, क्योंकि ये क्लोजिंग स्टॉक जो इस साल है वो इसी साल की परचेस का और इस साल की परचेस टेन परसेंट राइज करिए प्राइस में, एक लाख बीस का टेन परसेंट जोड़ दीजिए इसमें, प्लस एक लाख बीस हज़ार इंटू टेन बाई हंड्रेड, बारह हज़ार आ गया क्लोजिंग स्टॉक एक लाख बत्तीस। अरे डिफरेंस आप क्लोजिंग स्टॉक निकालते थे ना, नहीं, इस बार डिफरेंस है उल्टा ग्रॉस प्रॉफिट निकल रहा है। फिर दोबारा देखिएगा आप, ये हो जाएगा थ्री, थ्री फोर्टी टू, तीन लाख बयालीस हज़ार, तीन बयालीस डिफरेंस है बच्चों, टू ग्रॉस प्रॉफिट कितना आएगा देखिएगा, इसमें से माइनस करिए, उठाइए कैलकुलेटर, three lakh forty two thousand, तीन लाख बयालीस हज़ार minus sixty thousand minus one lakh seventy six thousand, एक लाख छः हज़ार का ग्रॉस प्रॉफिट। वैसे अगर आप देखें दो लाख दस का फिफ्टी परसेंट तो एक लाख पाँच होगा। बताइए समझ आया नहीं आया? मैंने क्या करा, इस साल के इंक्रीज प्राइस को रिवर्स करके पहले पिछले साल के प्राइस के अकॉर्डिंग इस साल का क्लोजिंग स्टॉक निकाला, फिर ये जानते हुए कि परचेस प्राइस दस परसेंट ज़्यादा है दोबारा क्लोजिंग स्टॉक में, क्योंकि वो इसी साल की परचेस का हिस्सा था, दस परसेंट जोड़कर क्लोजिंग स्टॉक को एक लाख बत्तीस कर दिया। इसका मतलब जिस दिन आग लगी उस दिन स्टॉक जो शॉप में अवेलेबल था वो एक लाख बत्तीस था। और ये रस्मों की अदायगी है कि हम जीपी एक लाख छः निकाल के दिखा रहे हैं, वरना आंसर तो एक लाख बत्तीस आ चुका था। ये मैं नीचे वहाँ वर्किंग में कर सकता था। अब इसके आगे सॉल्यूशन को मैं कैसे कंटिन्यू करूँगा वो दिखेगा आप। यहाँ लिख सकते हैं हम amount of claim is equal to, क्योंकि इसमें सेल्वेज स्टॉक तो है ही नहीं, stock available on the date of fire is equal to एक लाख बत्तीस हजार less salvage stock which is nil, sorry not nil, four thousand था, एक्सट्रीमली सॉरी, अच्छा वो याद आ गया, ये रहा सेल्वेज स्टॉक, सेल्वेज वाली स्टॉक रुपीज फोर थाउजेंड। अरे भाई चार हजार था सेल्वेज स्टॉक यार, yes it is four thousand, right, less salvage stock rupees four thousand, ये होगा one lakh twenty eight thousand. This is loss of stock, और यही वो अमाउंट है जिसे लॉन्च किया जाएगा Insurance claim के लिए इंश्योरेंस कंपनी में। क्वेश्चन की भाषा को मैं कॉपी करूंगा, देखिए क्वेश्चन में क्या था वही लैंग्वेज कॉपी करूंगा। ये रहा amount of claim to be lodge with the insurance company. माने या ना माने वो एक अलग बात है, लेकिन हम लॉज इतना ही करेंगे। Answer is amount of amount of insurance claim to be lodge with the insurance company is rupees एक लाख अट्ठाईस हज़ार। तो जो क्लेम लॉन्च किया जाएगा इंश्योरेंस कंपनी में, कंपनी में वो एक लाख अट्ठाईस हज़ार का होगा। बच्चों क्लियर है या नहीं? बच्चों ये जो ट्रेडिंग अकाउंट आप देख रहे हैं ना मेरा ये बनाया हुआ, ये मैंने बनाया था ये मालूम करने के लिए कि अगर जो प्राइसेस हैं वो नहीं बढ़ते तो क्लोजिंग स्टॉक कितना होता। मेरी मजबूरी समझिए आप। इस क्वेश्चन में जो जीपी रेशियो है ना वो फिफ्टी परसेंट, अगर मैं डायरेक्टली आज के प्राइस पर जो करंट ईयर के प्राइस से के टेन परसेंट से परचेज प्राइस बढ़ गया, फाइव परसेंट से सेलिंग प्राइस बढ़ा, अगर मैं इन करंट प्राइसेस पर जीपी रेशियो अप्लाई करता तो that will be hundred percent wrong, क्योंकि ग्रॉस प्रॉफिट पर पक्का असर पड़ता प्राइसेस बढ़ने का। इसलिए मुझे क्या करना पड़ा, पहले पुराने प्राइसेस पर क्लोजिंग स्टॉक निकालना पड़ा। फिर जब क्लोजिंग स्टॉक एक लाख बीस आ गया पुराने प्राइस पर, तो पुराने प्राइस में और आज के प्राइस में एक ही तो डिफरेंस है टेन परसेंट का। अरे क्लोजिंग स्टॉक किसका हिस्सा होता है, ज-, आंसर दीजिए, क्लोजिंग स्टॉक किसका हिस्सा होता है? परचेजेस का। परचेजेस दस परसेंट महंगी है तो क्लोजिंग स्टॉक को अगर आपने पुराने प्राइस पे निकाल भी लिया तो उसका दस परसेंट और टेन परसेंट उसके अंदर और ऐड कर दो, बन जाएगा वो करंट ईयर का प्राइस। इतनी सी तो बात थी। मैंने पहले, क्योंकि मुझे जीपी रेशियो फिफ्टी परसेंट को यूज करना था यार, मेरे पास जो जीपी रेशियो फिफ्टी परसेंट था मुझे उसको यूज करना था, तो मैंने पहले ट्रेडिंग अकाउंट बनाया पुराने प्राइस पर। पुराने प्राइस पे ट्रेडिंग अकाउंट बनाने से फायदा ये हुआ कि मैं जीपी रेशियो का इस्तेमाल कर पाया और क्लोजिंग स्टॉक को निकाल पाया। अब तुम कहते हो जी क्लोजिंग स्टॉक आपने एक लाख बीस निकाला, ये तो पुराने प्राइसेस के अनुसार है, तो पुराने प्राइस में और इस प्राइस में एक ही तो डिफरेंस है खाली टेन परसेंट का, दस परसेंट और ऐड कर दो, बन गया इस साल का प्राइस। अरे भाई क्लोजिंग स्टॉक परचेज प्राइस का पार्ट है, मानते हैं आप। परचेज प्राइस टेन परसेंट से राइज करा तो क्लोजिंग स्टॉक अगर पुराने प्राइस पे निकाल भी लिया तो टेन परसेंट से उसको राइज कर दो, बन जाएगा इस साल का प्राइस वो। तो मैंने एक लाख बीस हज़ार में उसी का दस परसेंट बारह हज़ार ऐड करा, वो बना one lakh thirty two thousand, और ये क्लोजिंग स्टॉक आ गया उस दिन का जिस दिन प्रीमाइसिस में आग लगी है।
चार हज़ार का माल हमने बचा लिया। One lakh thirty two minus four thousand, तो लॉस ऑफ स्टॉक है एक लाख अट्ठाईस हज़ार। अमाउंट ऑफ पॉलिसी क्वेश्चन में दे नहीं रखा, इसलिए आप एवरेज क्लॉज लगाएंगे नहीं। अब आप क्या करेंगे, जब इस कंपनी को एक लाख अट्ठाईस हज़ार का लॉस हुआ है तो ये जो Insurance claim के लिए अप्लाई करेंगे इंश्योरेंस कंपनी में, वो एक लाख अट्ठाईस हज़ार के लिए अप्लाई करेंगे। लॉज या अप्लाई एक ही बात है यहाँ पर। तो क्लेम जो लॉज किया गया है, जो अप्लाई किया गया, वो एक लाख अट्ठाईस हज़ार के लिए करा जाएगा, क्योंकि वही हमारा लॉस ऑफ स्टॉक है बच्चों। चलिए क्वेश्चन नंबर 27 हमने पूरी तरह से सॉल्व करा। अब एक क्वेश्चन और है जो आपको दुख और तकलीफ देगा, जो वो है क्वेश्चन नंबर 28। जस्ट इसका नेक्स्ट क्वेश्चन इसी क्लास में कर लेते हैं, दोनों दुखदाई क्वेश्चन इसी क्लास में कंप्लीट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 28 करेंगे बच्चों अब हम। क्वेश्चन नंबर 28 बच्चों, क्वेश्चन नंबर 28 देखिएगा। Mister X godown was destroyed by fire on एक जनवरी एक जून 2013। मिस्टर एक्स के गोडाउन में आग लग गई 1 जून 2013 को, right. Mister X business person है, कोई बिजनेसमैन है, उनके गोडाउन में फायर ने सब डिस्ट्रॉय करा, आग लग गई 1 जून 2013 को। When the goods in stock were insured for rupees साठ हज़ार, इंश्योरेंस पॉलिसी का अमाउंट दे रखा है 60,000। बच्चों मिस्टर एक्स ने जो इंश्योरेंस पॉलिसी ली है वो साठ हज़ार रुपए की ली है और जो आग लगी है वो 1 जून 2013 को लगी है। बैलेंस शीट एक टफ क्वेश्चन है बच्चों ये। बैलेंस शीट का एक्सट्रैक्ट दे रखा है 31 दिसंबर 2012 का। इसका मतलब, इसका मतलब ये हुआ कि मिस्टर एक्स भी कैलेंडर ईयर ही फॉलो करते हैं, जनवरी से दिसंबर। और बच्चों करंट ईयर में जो उनका बिजनेस चला वो एग्जैक्टली 5 मंथ्स चला, 31 मई तक, क्योंकि 1 जून को तो आग लग गई। करंट ईयर 2013 है ये, इनका करंट ईयर शुरू हुआ 1 जनवरी 2013 को। जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल में 5 महीने करंट ईयर में उन्होंने 5 महीने बिजनेस करा और 31 दिसंबर 2012 के बाद अगले 5 महीने जब बिजनेस करा तो प्रीमाइसिस में आग लगने की वजह से सब स्टॉक डिस्ट्रॉय हो गया। आगे देखिएगा, क्वेश्चन सच में टफ है, लेकिन मॉड्यूल से बिल्कुल अलग तरीके से करूंगा। और मतलब इस मॉड्यूल में उन्होंने मेमोरेंडम ट्रेडिंग अकाउंट नहीं बनाया, मैं बनाऊंगा और अलग प्रेजेंटेशन दूंगा, लेकिन आंसर आपका मैच करेगा। बच्चों देखिएगा, पिछले साल का बैलेंस शीट पूरा ना देखे, उसका एक्सट्रैक्ट दिया, जो रेलिवेंट, रेलिवेंट आइटम से बस वो दी हैं। जैसे, अ, पिछले साल का creditor for goods, creditors for goods 20,000, ये पिछले साल का बच्चों क्रेडिटर्स का क्लोजिंग बैलेंस है। पता है मुझे इससे क्या लग रहा है देखकर कि आपको परचेजेस नहीं दे रखी होंगी इन 5 महीनों की। इस क्वेश्चन को देख के ये तो लग गया है कि पिछले साल का डाटा नहीं दे रखा, इसका मतलब क्वेश्चन में ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो गिवन होगा।
थोड़ा सा आसान करके देखो, क्वेश्चन सच में टफ है। इस क्वेश्चन में क्या ज़रूरत थी पिछले साल की बैलेंस शीट का ये इंफॉर्मेशन देने का? इसका मतलब वो आपसे लेजर में अकाउंट बनवाने वाले हैं। आपको परचेजेज और सेल्स नहीं दे रखी होगी करंट ईयर के पाँच महीनों की, वो भी आपको निकालनी पड़ेगी। देखिएगा, क्रेडिटर्स का क्लोजिंग बैलेंस है लास्ट ईयर का बीस हज़ार, स्टॉक छत्तीस हज़ार और डेटर्स सत्तर हज़ार। लास्ट ईयर की बैलेंस शीट है ये। स्टॉक में इंक्लूडिंग है गुड्स जो कि हेल्ड बाय एजेंट कंसाइनी के पास है दो हज़ार की। कंसाइनमेंट में भी हमने माल दिया है। मिस्टर एक्स सेलर भी हैं, कंसाइनर भी हैं। इन्होंने किसी कंसाइनी को एजेंट को अपॉइंट करा और पिछले साल उसको माल दिया होगा, उसके पास अभी रखा हुआ है दो हज़ार का। स्टॉक इनका छत्तीस हज़ार है, जिसमें से इनके अपने पास चौंतीस हज़ार और दो हज़ार की कॉस्ट का माल अभी कंसाइनी एजेंट के पास है। डेटर्स का क्लोजिंग बैलेंस दे रखा है सत्तर हज़ार। अब देखिए क्या लिखा हुआ है, कितना क्लियर क्लियर लिखा हुआ है कि ट्रांजैक्शन अप टू इकतीस मई 2013 इंक्लूड। ये ट्रांजैक्शन है बच्चों करंट ईयर के पाँच महीनों की। कैश रिसीव्ड फ्रॉम डेटर्स तीन लाख चालीस हज़ार। समझ जाइए ना, क्या इन इन्फॉर्मेशन को देख के नहीं समझ पा रहे हैं आप? क्या आपको वर्किंग नोट्स में या फेयर में जो भी कहिए, आपको क्रेडिटर्स अकाउंट भी बनाना होगा ताकि परचेज निकल आए, डेटर्स अकाउंट बनाना होगा ताकि सेल्स निकल आए। और ये ट्रांजैक्शन इकतीस मई 2013 तक की है, पाँच महीनों की। इसका मतलब पाँच महीनों का क्रेडिटर्स अकाउंट, पाँच महीनों का क्रेडिटर्स अकाउंट बनेगा, वहाँ से क्रेडिट परचेज आएगी, पाँच महीनों का डेटर्स अकाउंट बनेगा, वहाँ से सेल्स आएगी, तब जाकर आपका बनेगा memorandum trading account five months का। बैड डेट्स हुआ इन पाँच महीनों में पैंतीस सौ। इकतीस मई, इन पाँच महीने के बाद जब आग लगी तब उस टाइम पर डेटर्स का क्लोजिंग बैलेंस था सत्तर हज़ार, क्रेडिटर्स का क्रेडिटर्स का क्लोजिंग बैलेंस है बच्चों तीस हज़ार। कैश पे करा क्रेडिटर्स को दो लाख बीस और डिस्काउंट रिसीव हुआ एक, एक हज़ार। एडिशनल इंफॉर्मेशन, टफ क्वेश्चन है, देखिएगा first adjustment, debtors as on इकतीस मई 2013, जो डेटर्स का क्लोजिंग बैलेंस है पाँच महीने बाद का, एक जनवरी से हमारा करंट ईयर शुरू हुआ, इकतीस मई को आग लग गई। इकतीस मई को जो थर्टी फर्स्ट मई को जो डेटर्स का क्लोजिंग बैलेंस है जो भी हमें दिखाया गया था, कितना ये रहा सत्तर हज़ार इंक्लूडेड, इसमें क्या जुड़ा हुआ है, an amount owing from the agent from sales to date rupees चार हज़ार। इस डेटर्स के क्लोजिंग बैलेंस में वो अमाउंट भी प्लस है जो अभी हमें डेटर से एजेंट से लेना है। हमारा माल जो कंसाइनी ने बेचा और कंसाइनी अभी डेटर से रिकवर नहीं कर पाया, वो भी इन डेटर्स के क्लोजिंग बैलेंस में जुड़ा हुआ है। कितना है वो? चार हज़ार, लेकिन इसमें से लेस होगी दस परसेंट कमीशन और लेस होंगे कंसाइनी एजेंट के खर्चे सौ रुपये, राइट। इसके अलावा इकतीस मई 2013 को एजेंट के पास the agent still held the said goods valued at rupees छत्तीस सौ एट सेलिंग प्राइस। हमारे एजेंट के पास इकतीस मई को जब आग लगी कुछ माल अभी भी उसके पास है, उसका सेलिंग प्राइस छत्तीस सौ रुपये है।
Second, sales total for the period include rupees एक लाख, रुपीज सोलह सौ for goods which have the selling price reduced by 50% and also rupees 6000 reduced by 25%. Tough adjustment है ये। ये कह रहे हैं कि जो ये पाँच महीने की सेल्स आप निकालेंगे, इन सेल्स में जो सोलह सौ रुपये की सेल है वो अपनी ओरिजिनल सेलिंग प्राइस से 50% कम करके बेचा गया था। मैं दोबारा बोलूं, ये कह रहे हैं कि जो अभी आप पाँच महीनों की सेल्स निकालेंगे करंट ईयर के फर्स्ट डे से 1 जनवरी 2013 से आग लगने वाले दिन तक का 31 मई 2013 तक जो पाँच महीनों की सेल्स आप निकालेंगे उसमें 1600 की वो सेल्स है, सो वो माल है जो 1600 में बिका, लेकिन वो अपने ओरिजिनल सेलिंग प्राइस से 50% कम पर बिका है। इसी तरह से इसी सेल, इसी सेल्स में 6000 रुपये की सेल्स और है जो अपने ओरिजिनल सेलिंग प्राइस से 25% बच्चों कम पर बिका है। Third, the normal markup, markup कहते हैं लोडिंग को, प्रॉफिट को। The normal markup is 50% on cost. आ गया ना, देखिए मैं आपसे कह रहा था ना कि जीपी रेशियो दे रखा होगा, जीपी रेशियो 50% ऑन कॉस्ट है। जो नॉर्मल मार्कअप, मार्कअप का मतलब होता है लोडिंग, प्रॉफिट का ऐड करना। जो प्रॉफिट ऐड किया गया है वो 50% है लेकिन कॉस्ट का। And except the above all sales, अगर हम उन दो सेल्स को छोड़ दें कि 1600 जो में बिका वो अपने ओरिजिनल सेलिंग प्राइस का 50% कम करके बेचा, जो 6000 में बिका वो ओरिजिनल सेलिंग प्राइस के 25% कम करके बेचा, अगर हम उन दो सेल्स को छोड़ दें तो बाकी सारी सेल्स अपने नॉर्मल सेलिंग प्राइस पर हुई है। All sales can be assumed to be at the full selling price. Fourth and last, all the goods were destroyed. सारा माल जितना भी क्लोजिंग स्टॉक में माल था सारा डिस्ट्रॉय हो गया आग लगने से। All the goods were destroyed and there was no salvage value, और कोई सैल्वेज वैल्यू नहीं है, सब बर्बाद हो गया। Calculate the amount of claim. तो बात समझिए ना आप, जब इसमें क्लेम का अमाउंट निकालना है, अगर वो क्लेम, वो जो लॉस ऑफ स्टॉक है, अगर लॉस ऑफ स्टॉक बच्चों, इंश्योरेंस पॉलिसी कितनी गई अभी तो पढ़ा था हमने इसमें, कहाँ गया, ये रहा। अब देखिए एवरेज क्लॉज के बारे में क्वेश्चन साइलेंट है, इसका मतलब एवरेज क्लॉज नहीं लगाना। मैं दोबारा बोलूं, एवरेज क्लॉज के बारे में क्वेश्चन साइलेंट है, इसका मतलब एवरेज क्लॉज नहीं लगाना। अब ये पॉलिसी 60,000 की है, अगर जो गुड्स डिस्ट्रॉय हुई है फायर से, जो आग लगाया माल में, अगर वो इस 60,000 से कम आया तो जितना लॉस होगा पूरे का क्लेम मिलेगा। अगर लॉस का अमाउंट 60,000 को क्रॉस कर गया, पॉलिसी के अमाउंट को इंश्योर्ड वैल्यू को क्रॉस कर गया, तो इंश्योर्ड वैल्यू का क्लेम मिलेगा, यानी कि 60,000 का।
अब मुझे करना क्या इस क्वेश्चन में, मेमोरेंडम ट्रेडिंग अकाउंट तक जाने के लिए, देखो पिछले साल का डाटा नहीं दे रखा है क्योंकि जीपी रेशियो गिवन है। मेरा टारगेट है मेमोरेंडम ट्रेडिंग अकाउंट पाँच महीने वाला, उसके लिए मुझे चाहिए परचेज और सेल्स, वो दे नहीं रखी, तो उसके लिए मुझे बनाना पड़ेगा वर्किंग में क्रेडिटर्स अकाउंट। क्रेडिटर्स अकाउंट से मुझे परचेज मिल जाएगी, क्रेडिटर्स अकाउंट से मुझे परचेज मिलेगी और डेटर्स अकाउंट से <clears throat> मुझे सेल्स मिलेगी। पहले इन्हीं दोनों को बना लूं, चलिए। In the books of mister X debtors account. चलिए बच्चे, बच्चों बताइए डेटर्स का ओपनिंग बैलेंस इकतीस, जो इस साल का ओपनिंग होगा वो लास्ट ईयर का क्लोजिंग था। लास्ट ईयर की बैलेंस शीट का एक्सट्रैक्ट आपको क्वेश्चन में सबसे ऊपर दे रखा है, उसमें डेटर्स का बैलेंस सेवेंटी थाउजेंड है। देखिएगा टू बैलेंस बीडी, एक बार चेक कर ली, सेवेंटी है ना जी, सेवेंटी है। सेल्स हमें निकालनी है। चलिए अब देखें डेटर से रिलेटेड इंफॉर्मेशन क्या क्या है। ये रही पाँच महीने की transaction. Cash received from debtors तीन लाख चालीस और बैड डेट्स पैंतीस सौ। आप सब बच्चे जानते हैं, सब बच्चों को मालूम है कि अगर डेटर से हमको कैश मिल जाता है तो डेटर्स कम हो जाते हैं, अगर हमको बैड डेट्स होता है तो डेटर्स कम हो जाते हैं। तो ये जो दोनों ट्रांजैक्शन है, कैश रिसीव्ड फ्रॉम डेटर्स और बैड डेट्स रिटर्न ऑफ, इन दोनों से डेटर्स कम होंगे। और बच्चों डेटर्स को कम करना हो तो डेटर्स को हम क्रेडिट करते हैं, क्योंकि डेटर्स हमारी एसेट्स हैं। एसेट्स का नेचर होता है डेबिट, डेबिट को कम करना हो तो उसे करते हैं क्रेडिट। डेटर्स अकाउंट में इन दोनों को क्रेडिट में लिखो। बताना जरा कैश कितना मिला, चाहे बाय कैश चाहे बाय बैंक करके लिख लो। बाय बैंक अकाउंट पैसा मिला इनसे तीन लाख चालीस हजार, तीन लाख चालीस। और बैड डेट्स कितना हुआ बच्चों, बाय बैड डेट्स पैंतीस सौ। ठीक है, अब डेटर्स का क्लोजिंग बैलेंस भी दे रखा है, चेक करिए। डेटर्स का क्लोजिंग बैलेंस ये रहा बच्चों, इकतीस मई दो हज़ार तेरह को जब आग लगी तब डेटर्स का क्लोजिंग बैलेंस था सत्तर हज़ार। लेकिन बच्चों जरा देखना, देखना जल्दी से एडिशनल इंफॉर्मेशन में एडजस्टमेंट नंबर वन देखना प्लीज। इकतीस मई दो हज़ार तेरह को जो डेटर्स का क्लोजिंग बैलेंस है उसमें इंक्लूडेड है, जुड़ा हुआ है क्या, an amount owing from the agent, जो एजेंट से पैसा लेना था, जो एजेंट ने माल बेचा था उधार चार हजार का, लेकिन उस पैसे में से दस परसेंट कमीशन, चार हजार का दस परसेंट चार सौ, एक तो वो कम होना था, और उसके खर्चे सौ रुपये ये भी कम होने थे। चार हजार का दस परसेंट कमीशन चार सौ और सौ रुपये के एक्सपेंसेस चार सौ और सौ पाँच सौ, चार हजार में से पाँच सौ कम करके पैंतीस सौ रुपये जो एजेंट से लेने हैं वो भी बाई चांस डेटर्स के क्लोजिंग बैलेंस में जुड़े हुए हैं, ऐसा लिखा हुआ है, इंक्लूडेड जुड़ा हुआ है, घटाओ उसको क्योंकि वो हमारे हमारे बिजनेस के डायरेक्ट डेटर्स नहीं है। बैलेंस से सीडी कैसे लिखूँगा मैं, देखिएगा बहुत स्पेस है मेरे पास, थोड़ा बड़ा करके लिख दूँगा।
बाय बैलेंस सीडी देखिए डेटर्स का क्लोजिंग बैलेंस सत्तर हजार दे रखा है बच्चों, राइट। इसमें से मैं माइनस करूंगा जो एजेंट वाला अमाउंट इसमें पहले से जुड़ा हुआ है, वो हमारे बिजनेस के डायरेक्ट डेटर्स नहीं है। वो कौन सा अमाउंट है देखिएगा, माइनस माइनस चार हजार, ये सेल करी थी एजेंट ने, लेकिन वो ये पूरा पैसा नहीं देगा हमें, अपनी कमीशन काटेगा दस परसेंट यानी कि चार सौ, तो चार हज़ार में से माइनस होगा चार सौ, और क्या माइनस होगा इसमें से, और इसमें से माइनस होगा सौ रुपये के उसके एक्सपेंसेस, राइट बच्चों, समझ आ रही है बात। अब देखिएगा चार हज़ार में से ये पाँच सौ माइनस करके आएगा पैंतीस सौ, और सत्तर हज़ार में से पैंतीस सौ माइनस करके जो बैलेंस सीडी आएगा वो आएगा बच्चों sixty five thousand five hundred. ये है डेटर्स का क्लोजिंग बैलेंस, खत्म बस, समझ में आ गया होगा आपके। क्लोजिंग टोटल करिए कितना आएगा, तीन लाख चालीस हजार प्लस थर्टी फाइव हंड्रेड के बैड डेट्स प्लस डेटर्स का क्लोजिंग बैलेंस पैंसठ हजार पाँच सौ, sixty five thousand five hundred या सिक्सटी सिक्स थाउजेंड, पैंतीस सौ माइनस करेंगे ना, सॉरी हो जाता है कैलकुलेशन मिस्टेक, कोई बात नहीं, छियासठ हजार पाँच सौ। चलिए ये आया जी, दोबारा करते हैं, three lakh forty thousand plus three thousand five hundred plus sixty six thousand five hundred, चार लाख दस हज़ार बच्चों टोटल। सेम टोटल लिख दीजिए डेबिट में। डिफरेंस से सेल्स आ जाएगी। आपको मालूम है जब हम डेटर्स को माल बेचते हैं तो डेटर्स बढ़ते हैं, डेटर्स को बढ़ाना हो तो उन्हें डेबिट करते हैं, तो डिफरेंस अगर डेबिट में है तो ये क्रेडिट सेल्स आ गई। टू सेल्स अकाउंट चार लाख दस में से बच्चों सत्तर माइनस कर दीजिए, तीन लाख चालीस हज़ार, तीन लाख चालीस हज़ार ये सेल्स का अमाउंट आ गया बच्चों, थ्री लाख फोर्टी थाउजेंड ये सेल्स आ गई। चलो एक काम तो हो गया, मेमोरेंडम ट्रेडिंग अकाउंट के लिए सेल्स का अमाउंट तो मिल गया। अब जरा निकालते हैं परचेजेस। हाँ जी, क्रेडिटर्स का ओपनिंग बैलेंस बैलेंस शीट में दे रखा है, क्वेश्चन में सबसे ऊपर पिछले साल का बैलेंस शीट का एक्सट्रैक्ट दे रखा है, वहां देखिएगा क्रेडिटर्स का ओपनिंग बैलेंस है चौंतीस हजार, सॉरी छत्तीस, थर्टी सिक्स थाउजेंड, लेकिन हम छत्तीस नहीं लेंगे, हम चौंतीस लेंगे। क्यों? दो हज़ार का उसमें जुड़ा हुआ अमाउंट जो हमें एजेंट के लिए है, जो एजेंट का क्रेडिटर्स का बैलेंस है वो है, देखिएगा क्वेश्चन में लिखा हुआ था, वो लाइन देखिएगा, सॉरी मैं कुछ गलत बोल रहा हूँ, तो ओपनिंग स्टॉक था, एक्सट्रीमली सॉरी, ये दो हज़ार में भूल गए तो स्टॉक में था। देखिए भाई कोई बात नहीं, बैलेंस शीट में देखिएगा, हाँ जी इसमें देखिएगा क्रेडिटर्स का जो लास्ट ईयर का क्लोजिंग बैलेंस है वो बीस हज़ार है, ये बनेगा लास्ट ईयर का क्लोजिंग, इस साल का ओपनिंग।
आज ये क्रेडिटर्स अकाउंट, क्रेडिटर्स अकाउंट में बाय बैलेंस बी डी बीस हज़ार। अब इनसे रिलेटेड भी दो इन्फॉर्मेशन है, देखिएगा क्वेश्चन में, ये हैं दोनों, ये दोनों इन्हीं की हैं, देख रहे हैं दोनों। कैश पे टू क्रेडिटर्स दो लाख बीस हज़ार और डिस्काउंट रिसीव्ड एक हज़ार। अगर आप इन दोनों को देखेंगे, हमने अपनी लाइबिलिटी चुकाई, इससे भी लाइबिलिटी कम होगी, उन्होंने हमें छूट दी, डिस्काउंट दिया, इससे भी लाइबिलिटी कम होगी। लाइबिलिटी को बच्चों कम करना हो तो डेबिट करते हैं, तो ये दोनों डेबिट में आ जाएंगे। टू बैंक जो पे करा दो लाख बीस हज़ार और जो डिस्काउंट हमें मिला टू डिस्काउंट रिसीव्ड एक हज़ार। ठीक है बच्चों, और कुछ? हाँ, closing balance to balance C D question में दे रखा है, कोई परेशानी नहीं है। कितना है ये देख लो बस, तीस हज़ार, to balance C D thirty thousand, right बच्चों, सॉल्व तीस हज़ार। डिफरेंस से परचेजेस निकल आएंगी, चाहो तो लिख दो ब्रैकेट में। बैलेंसिंग फिगर टोटल दो लाख बीस, दो लाख पचास, दो लाख इक्यावन हज़ार, two lakh fifty one thousand total आ रहा है बच्चों, टू लाख फिफ्टी वन थाउजेंड। चलो परचेज कितनी आएगी, टू लाख फिफ्टी वन में से ट्वेंटी को माइनस करो, two lakh thirty one thousand, ये परचेजेस का अमाउंट आ गया। दोबारा लिखता हूँ उसको, दो लाख इकतीस हज़ार। परचेज भी आ गई, सेल्स भी आ गई, आराम से बनेगा मेमोरेंडम ट्रेडिंग अकाउंट। लेकिन थोड़ा सा भी इसमें एक चीज़ आपको समझनी होगी, स्टॉक अकाउंट की हमें ज़रूरत नहीं है, ये मॉड्यूल में उन्होंने बनाया, हम नहीं बना रहे। मेमोरेंडम ट्रेडिंग अकाउंट हम बनाएंगे, डेफिनेटली बनाएंगे। चलो शुरू करते हैं बनाना। सबसे पहले लिखते हैं ओपनिंग स्टॉक। पिछले साल का बैलेंस शीट का एक्सट्रैक्ट में क्लोजिंग स्टॉक दे रखा है पिछले साल का, वही तो इस साल का ओपनिंग स्टॉक बनेगा।
कलर चेंज करता हूँ। क्यों भाई क्यों? पिछले साल का क्लोजिंग स्टॉक तो छत्तीस हज़ार है, मैं चौंतीस क्यों लिख रहा हूँ? इस साल ओपनिंग स्टॉक दो हज़ार वो है जो एजेंट के पास पड़ा हुआ है। यार एजेंट को हम दे चुके हैं, अब उसके स्टॉक को हम अपने बिजनेस में क्यों मर्ज करें भाई? यार ये हम अपने बिजनेस का पता लगा रहे हैं कि कितने माल में आग लगी, तो सब कुछ अपने ही बिजनेस का लेना होगा जो डायरेक्टली अटैच्ड है हमारे बिजनेस से। जो एजेंट को दे दिया कंसाइनी को, उससे हमें क्या मतलब, वो हमारे गोडाउन में थोड़ी है। तो जो ओपनिंग स्टॉक है वो भी हम अपने ही बिजनेस का जो हमारे पास है वो लेंगे चौंतीस। यहाँ लिख के दिखाता हूँ कैसे आया ये, छत्तीस हज़ार माइनस दो हज़ार, छत्तीस हज़ार में दिखाऊँ कहाँ लिखा हुआ है, ओपनिंग बैलेंस शीट में ये रहा बच्चों, ये रहा छत्तीस हज़ार, राइट, और ये रहा दो हज़ार, राइट, माइनस कर दिया। ये ज-, ये एजेंट का स्टॉक है। हाँ जी, थ-, ज़रा ये थ्री थोड़ा क्लियर बनाता हूँ। थर्टी सिक्स थाउजेंड, छत्तीस हज़ार माइनस दो हज़ार, राइट। अब इसके बाद क्या आता है डेबिट में, परचेजेस, वो अभी हमने निकाली है two lakh thirty one thousand, two lakh thirty one thousand. Sales हमने अभी निकाली थी तीन लाख चालीस हज़ार, लेकिन यहाँ गड़बड़ है देखिएगा, वरना जीपी रेशियो नहीं लग पाएगी फिफ्टी परसेंट वाली। देखिएगा अभी बाई सेल्स तीन लाख चालीस नहीं लिखूंगा मैं, नो नो, तीन लाख चालीस हज़ार जो सेल्स आपने निकाली है ना, ये डेटर्स अकाउंट से देखिएगा, ये रही, देख रहे हैं तीन लाख <clears throat> तीन लाख चालीस हज़ार सेल्स। हाँ ये डायरेक्ट नहीं लिख सकता मैं, सुनिए, वरना जीपी रेशियो फिफ्टी परसेंट नहीं लग पाएगा। फिफ्टी परसेंट जीपी रेशियो तो एक नॉर्मल सेलिंग प्राइस पर है, मतलब उससे एक नॉर्मल सेलिंग प्राइस आएगा। ये सारा का सारा सेल्स तीन लाख चालीस नॉर्मल नहीं है। पढ़िए एडजस्टमेंट दिखाता हूँ मैं आपको। सेकंड देखिए, सेकंड बहुत ध्यान से, सेल्स में जो टोटल सेल्स है तीन लाख चालीस जो अभी आपने निकाली, इसमें सोलह सौ रुपये का माल वो है जो अपनी ओरिजिनल सेलिंग प्राइस से फिफ्टी परसेंट कम पर बिका, और, और, और छः हज़ार का माल वो है जो अपने नॉर्मल सेलिंग प्राइस से पच्चीस परसेंट कम पर बिका। अरे भाई जब ये सेलिंग प्राइस से कम पर बिके हैं तो जीपी रेशियो फिफ्टी परसेंट पूरी सेल्स पे नहीं लग पाएगी। पूरी सेल्स पर लग पाए इसके लिए ज़रूरी है कि इसे दोबारा से नॉर्मल सेलिंग प्राइस बनाओ। पहले इसका कैलकुलेशन करो। देखो बात सुनो, वर्किंग नोट में आओ, calculation of normal sales, normal selling price, calculation of <clears throat> normal sales. परेशान मत हो कि समझ नहीं आया, अब आ जाएगा। देखो इधर एक फॉर्मेट बनाने जा रहा हूं, Sales at normal sales. देखो बच्चों, पूरा कोशिश करना समझने का। देखो सेल्स तीन लाख चालीस हज़ार दे रखी है, कोई डाउट नहीं इसमें। नॉर्मल सेल्स हमें निकालनी है, तीन लाख चालीस हमें सेल्स गिवन है। अब ये जो तीन लाख गिवन नहीं हमने निकाला है, मैं दिखाता हूँ कहाँ निकाला है। एक बार आपको मालूम है कहाँ निकाला है, डेटर्स अकाउंट से निकाला है। ये रहा तीन लाख चालीस है, टू सेल्स अकाउंट तीन लाख चालीस, राइट। लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि ये पूरी सेल्स नॉर्मल सेल्स नहीं है। इन इस ये तीन लाख चालीस हज़ार की जो सेल्स है, इसमें सोलह सौ की सेल्स वो है जो अपने नॉर्मल सेलिंग प्राइस से फिफ्टी परसेंट कम पर है। तो नॉर्मल सेलिंग प्राइस को आप मान लीजिए हंड्रेड, राइट, और ये सेल्स उससे फिफ्टी परसेंट कम पर है, यानी कि ये फिफ्टी परसेंट है। तो मैं नॉर्मल सेलिंग प्राइस कैसे बनाऊं इसका? सोलह सौ इंटू हंड्रेड अपॉन फिफ्टी। क्यों करा ऐसे मैंने? अरे यार, ये अपने नॉर्मल सेलिंग प्राइस से पचास परसेंट कम पर बिका है, तो ये नॉर्मल सेलिंग प्राइस अगर हंड्रेड है तो उसका पचास कम करो, फिफ्टी परसेंट पर बिका है ये, तो इसे फिफ्टी से करो डिवाइड और हंड्रेड से करो मल्टीप्लाई, तब जाके इसका नॉर्मल सेलिंग प्राइस आएगा और वो बनेगा बत्तीस सौ। इसी के साथ छः हज़ार के, ये कहाँ से ला रहा हूँ उठा उठा के, मैं एडजस्टमेंट नंबर टू से लेकर आया हूँ, देख लो आप, पढ़ लो बुक के अंदर दोबारा से। छः हज़ार की सेल्स इसी तीन लाख चालीस में बच्चों, वो है जो अपनी ओरिजिनल सेलिंग प्राइस से ट्वेंटी फाइव परसेंट कम पर बिका है, यानी कि पिछहत्तर परसेंट पर बिका है। तो इसका नॉर्मल सेलिंग प्राइस कितना होगा? आठ हज़ार। अब देखो सेल्स आपने डेटर्स अकाउंट से कितनी निकाली थी? तीन लाख चालीस। तीन लाख चालीस की सेल्स हुई, उसमें से इन दोनों को माइनस करो। तीन लाख चालीस सेल्स है जिसमें एक सेल्स सोलह सौ की है और एक सेल्स छः हज़ार की है, तो बचा तीन लाख बत्तीस हज़ार चार सौ। इन तीनों को प्लस करना, सेल्स साइड को तीन लाख चालीस आ जाएगा बच्चों। तीन लाख बत्तीस हज़ार चार सौ वाली सेल्स नॉर्मल अपनी सेलिंग प्राइस पर हुई है, तो इसका तो अमाउंट सेम ही रहेगा तीन लाख बत्तीस हज़ार चार सौ। अब ज़रा इसका टोटल करो, तीन बत्तीस चार सौ प्लस आठ हज़ार प्लस बत्तीस सौ, three forty three six hundred, three forty three six hundred. थोड़ा सा सोचो यार, थोड़ा सा सोचो अपने आप कि तीन लाख चालीस को तीन तिरतालीस छह सौ मैंने क्यों करा, क्यों निकाला नॉर्मल सेलिंग प्राइस। मुझे एक बात का जवाब दो यार, जब फिफ-, जब ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो 50% क्वेश्चन में दे रखा है, तुम उसे यार नॉर्मल सेलिंग प्राइस पर ही तो अप्लाई करोगे। यार जीपी रेशियो 50% एक स्टैंडर्ड दिया उन्होंने कि जीपी रेशियो हमारा 50% है, तो यार तुम वो जीपी रेशियो जो 50% है वो उन्होंने कहाँ से दिया, हवा में से दिया? नहीं, पिछले साल का डाटा लिया होगा, पिछले 2-3 साल का जीपी रेशियो का एवरेज निकाला होगा, या ठीक पिछले साल का ट्रेडिंग अकाउंट देखा होगा, वहाँ से लाके आपको ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो दिया होगा। अब यार तुम इस साल जब माल बेचोगे, किसी भी तरह बेचो, कम ज्यादा कम ज्यादा अलग अलग प्राइस पर, किसी को ज्यादा पर किसी को कम पर, तो फिर जीपी रेशियो लास्ट ईयर वाली कैसे फॉलो हो जाएगी? अब यार ये जो 3,40,000 की सेल्स है, ये सारी की सारी नॉर्मल सेल्स होती, मैं कुछ नहीं करता, ये सब ये जो ड्रामा हुआ ये कुछ भी नहीं करता। तीन लाख चालीस को सीधा जीपी रेशियो निकालता, 50% जीपी रेशियो लगाता और जीपी निकाल देता और यूँ ही बन जाता मेरा मेमोरेंडम ट्रेडिंग अकाउंट। लेकिन मुझे क्वेश्चन में कहा गया सेकंड एडजस्टमेंट के अंदर कि देखो गुमराह मत हो जाना, वो जो 3,40,000 की सेल्स है ना वो सारी की सारी नॉर्मल नहीं है, उसमें 1600 का सेल्स वो भी है जो अपने ओरिजिनल सेलिंग प्राइस से 50% कम पर बेचा है, और 6000 की सेल्स वो भी उसी के अंदर जुड़ी हुई है जो अपने नॉर्मल सेलिंग प्राइस से 25% कम पर बेचा है। तभी मेरा दिमाग घुमा, अरे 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 अब नहीं लग सकती जीपी रेशियो। अब तो पहले ये दोनों जो सेल्स गड़बड़ है ना, 1600 वाली और 6000 वाली, पहले इसको नॉर्मल सेलिंग प्राइस पे कन्वर्ट करो। जब तक टोटल नॉर्मल सेल्स आप नहीं निकालोगे आप जीपी रेशियो नहीं लगा पाओगे, क्योंकि वो एक स्टैंडर्ड रेशियो है, उसके लिए सेल्स भी स्टैंडर्ड नॉर्मल चाहिए। अब आया तीन तिरतालीस छह सौ। मैं मानता हूं, मैं इस बात को एक्सेप्ट करता हूं कि ये एक्चुअल सेल्स नहीं है, लेकिन मुझे जीपी रेशियो लगाकर क्लोजिंग स्टॉक निकालने के लिए ऐसा करना पड़ेगा। अब मैं वापस जा रहा हूं अपने ट्रेडिंग अकाउंट पर और यहां लिख रहा हूं सेल्स 3,43,600 जो नॉर्मल सेलिंग प्राइस है, राइट। इस पर जीपी अब आराम से निकल आएगा। कोई बच्चा ये कहे कि सर तीन तिरतालीस छह सौ क्यों लिखा, जब इतने का माल बिके नहीं बिका तो तीन चालीस का है, तो यार मैं यहाँ से सेल्स कब निकाल रहा हूँ, मैं कब कह रहा हूँ कि ये सेल्स सही है, मेरा टारगेट कब से सेल्स हो गया, मेरा टारगेट तो क्लोजिंग स्टॉक है, मुझे तो वो सही निकालना है, उसके लिए ये सब कर रहा हूँ। और अगर यहाँ मैंने सेल्स ज्यादा लिखी तो जीपी भी तो मैं यहाँ पर ज्यादा लिख रहा हूँ, जीपी हुआ थोड़ी होगा वो, क्योंकि सेलिंग प्राइस से भी कम पर बिका है। तो मैं आपको ये बता रहा था कि सेल्स ओरिजिनल निकालने का मकसद जीपी निकालकर क्लोजिंग स्टॉक निकालना है। पर्पस जो टारगेट है वो stock available on the date of fire है। To gross profit अब ये क्या है भाई, फिफ्टी अपॉन वन फिफ्टी। अरे भाई तीन तैंतालीस छः सौ सेल्स का अमाउंट है, जबकि प्रॉफिट फिफ्टी परसेंट कॉस्ट पे दिया है, तो कॉस्ट को सेल्स बनाने के लिए फिफ्टी ऐड करना पड़ेगा, फिफ्टी अपॉन वन फिफ्टी। हाँ जी, कितना आएगा ये? एक लाख चौदह हजार पाँच सौ तैंतीस का ग्रॉस प्रॉफिट आ गया, एक लाख चौदह हजार पाँच सौ तैंतीस। इसे आप एक लाख चौदह हजार पाँच सौ चौंतीस भी लिख सकते हैं क्योंकि पॉइंट में आ रहा है answer, point three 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 total one one four five three three plus चौंतीस हजार प्लस दो लाख इकतीस हजार, three seventy nine five thirty three, three lakh seventy nine thousand five thirty three, तीन लाख उन्यासी हजार पाँच सौ तैंतीस। चलिए ये टोटल आया बच्चों डेबिट साइड का। अब इससे हम क्लोजिंग स्टॉक निकालेंगे। अब ये बताइए कि अब सब कुछ है, आराम से आपको समझ में आ रहा होगा कि stock available on the date of fire आ जाएगा, लेकिन एक अभी गड़बड़ और है। हमने इस साल माल अपने कंसाइनी को भी भेजा है, जो माल कंसाइनी को भेजा वो हमारे स्टॉक में, हमारे गोडाउन में नहीं था, इसलिए उसमें आग नहीं लगी, तो वो माल अलग करूंगा जो एजेंट को भेजा है। बाय कंसाइनी वर्ड प्रॉपर है, लेकिन पूरे क्वेश्चन में एजेंट वर्ड यूज हुआ तो इसलिए मैं एजेंट लिख देता हूँ। By goods sent to agent. Agent को माल भेजा होगा, चुरा के थोड़ी भेजा होगा। जो माल परचेस करा था, जो डेबिट में परचेजेस लिखा आपने दो लाख इकतीस हजार, इसी में से एजेंट को दिया होगा बेचने के लिए, वो कितना है वो माइनस कर दीजिए। कैसे निकालेंगे देखिएगा आप। देखिए बच्चों, एजेंट को हमने इस साल कितना माल भेजा कैसे निकालें, मैं इसे दो बार बोलूंगा, क्या पता आप एक बार में या दो बार में समझ जाएं। एजेंट ने जो इस साल माल बेचा वो हमने इस साल भेजा होगा, ये मान के चलिए आप। जो एजेंट ने माल बेचा है सेल्स करिए वो, प्लस जो एजेंट के पास अभी बचा हुआ है इकतीस मई को, देखो sales plus closing stock, please listen carefully. Sales agent ने जो बेच दिया वो हमने तो भेजा था, और जो बचा हुआ है वो हमारा ही तो है। तो सेल्स प्लस क्लोजिंग स्टॉक को प्लस कर कर उसमें से ओपनिंग स्टॉक जो एजेंट के पास था उसे माइनस कर देना। रीजन, क्योंकि इस साल जो एजेंट ने माल बेचा है, एजेंट ने जो माल बेचा है, बेचा सेल करी एजेंट ने, उसमें उसने पहले पिछले साल का बचा हुआ बेचा होगा, इसलिए वो माइनस कर देना।
हमने, आपने मुझे, आपने मुझे कितना माल दिया कैसे पता लगाओगे? जो माल मैंने आपका बेचा है, सेल्स करी वो, प्लस जो मेरे पास बचा हुआ है, अगर मैं दोनों को जोड़कर लास्ट ईयर का बचा हुआ घटा दूं तो आपने इस साल मुझे कितना दिया वो निकल आएगा। सेल्स प्लस क्लोजिंग, जो बिक गया प्लस जो बच गया, बिक गया प्लस जो बच गया का टोटल में से लास्ट ईयर वाला माइनस, तो इस साल जो आया था वो निकल आएगा। बताइए। और ये भी आप जानते हैं कि क्लोजिंग स्टॉक हमेशा कॉस्ट पे आता है, ठीक है। देखिएगा प्लीज, सेल्स उसने करी इस साल चार हजार की। अब मैं बार बार स्क्रॉल क्यों करूं, एडजस्टमेंट नंबर वन पढ़ लीजिए ना, चार हजार का माल बेचा था उसने हमारा, प्लस उसके पास जो हमारा बचा हुआ है वो भी दे रखा है एडजस्टमेंट वन के अंदर ही, पढ़ लीजिए एडजस्टमेंट नंबर वन में ये दोनों चीजें मिल जाएंगी आपको। अग्री, चार हजार प्लस छत्तीस सौ, चार हजार क्या है? सेल्स। कहां से लाया? ओहो, एडजस्टमेंट, एडजस्टमेंट नंबर वन से लाया, एडिशनल इंफॉर्मेशन नंबर वन से लाया हूं। छत्तीस सौ अभी भी बचा हुआ है, कहां से लाया? एडिशनल इंफॉर्मेशन नंबर वन में ही लास्ट सेंटेंस है। तो उसके पास कुल माल छिहत्तर सौ का था, लेकिन ये दोनों सेलिंग प्राइस पर है। पहले तो इसे कॉस्ट बना लीजिए प्लीज, पहले इसे कॉस्ट बना लीजिए। कैसे बनाएंगे? इसे मल्टीप्लाई करिए हंड्रेड से और डिवाइड करिए वन फिफ्टी से, क्योंकि जो प्रॉफिट है वो फिफ्टी परसेंट ऑन कॉस्ट है। इसका मतलब अगर ये सेलिंग प्राइस हो तो सेलिंग प्राइस वन फिफ्टी है, वन फिफ्टी से डिवाइड सौ से मल्टीप्लाई, कॉस्ट आ जाएगी इस माल की। कितनी आएगी वो बता दीजिए मुझे आप। सात हजार छः सौ, ये आएगा five thousand sixty six, five zero six six point six six, five zero six seven मान लीजिए। ये आ गई जी सेल्स प्लस क्लोजिंग स्टॉक की कॉस्ट, क्योंकि स्टॉक हमेशा कॉस्ट पे आता है। इसमें से माइनस कर दीजिए ओपनिंग स्टॉक दो हज़ार जो एजेंट के पास था लास्ट ईयर का बचा हुआ। दो हज़ार तो ऑलरेडी कॉस्ट है, क्वेश्चन में दे रखा है, माइनस दो हज़ार। तो एजेंट के पास हमारा माल है थ्री जीरो सिक्स सेवन, जो एजेंट को, सॉरी, जो एजेंट को हमने माल इस साल भेजा है। तो ये वो माल निकला है जिसमें आग नहीं लगी है, तो एजेंट के पास हमने भेज दिया, वो एजेंट के पास गया था। अब <clears throat> इसी परचेज से निकाल के भेजा होगा। अब डेबिट के टोटल थ्री सेवन नाइन बच्चों फाइव थ्री थ्री में से माइनस कर दीजिए तीन लाख तिरतालीस हजार छः सौ, माइनस कर दीजिए बच्चों three zero six seven, answer will be three two eight double six by stock available on the date of fire बत्तीस हज़ार आठ सौ छियासठ, total three lakh seventy nine thousand five hundred thirty three. ये जो मैंने आंसर निकाला है बत्तीस हज़ार आठ सौ छियासठ, बस स्टडी मैट में ये बत्तीस हज़ार आठ सौ सड़सठ, सिक्सटी सेवन है। उन्होंने क्या करा होगा, इसको थर्टी फोर लिया होगा, एक लाख चौदह हज़ार पाँच सौ तैंतीस को चौंतीस ले लिया। मैंने कहा भी था आपसे, बड़ी खुशी मिलेगी आप, आपको बुक से मैच करके, मुझे एक रुपया बढ़ाने में कोई दिक्कत नहीं है। ये लीजिए, ये लीजिए, मैं खुश उसी में हूँ था तैंतीस में। ये लीजिए, ये आ जाएगा बत्तीस हज़ार आठ सौ सड़सठ, टोटल चेंज होगा बत्तीस हज़ार आठ सौ सड़सठ। ये आ गया जी stock available on the date of fire. अब ये उन्होंने किससे निकाला पता है, किस अकाउंट से? <clears throat> मैं समझ नहीं पाया कि भाई ये मेमोरेंडम अकाउंट क्यों नहीं बन रहा, जबकि ये बन सकता है। कोई बात नहीं, उन्होंने आसान करा, उन्होंने स्टॉक अकाउंट से इस आंसर को निकाला है। अब स्टडी मैट में दिखेगा, उसका नाम रखा है उन्होंने गोडाउन स्टॉक अकाउंट। इस अकाउंट से आंसर निकाला, मैं नहीं निकाल रहा इस अकाउंट से। मैं प्रॉपर ट्रेडिशनल वे को फॉलो करूंगा, मेमोरेंडम ट्रेडिंग अकाउंट बनाऊंगा, सब कुछ आपको करके दिखाया और उसके बाद ये सारा कैलकुलेट करा, राइट। अगर इसमें कोई प्रॉब्लम है तो सुनो दोबारा से। जो गुड्स सेंड टू एजेंट है वो तीन हज़ार सड़सठ कैसे आया, उसने माल बेचा है चार हज़ार का, एडिशनल इन्फॉर्मेशन नंबर वन में लिखा हुआ है। क्लोजिंग स्टॉक छत्तीस सौ है, मैंने दोनों को प्लस करा और दोनों सेलिंग प्राइस पर थे, उन्हें कॉस्ट पे लेकर आया और ओपनिंग स्टॉक की कॉस्ट माइनस कर दी जो एजेंट के पास पहले से है। तो थ्री जीरो सिक्स सेवन का माल हमने इस साल उसको भेजा था। कहाँ से भेजा था? अपनी परचेज में से। तो उसके बाद बचा हुआ क्लोजिंग स्टॉक कितना है? बत्तीस हज़ार आठ सौ सड़सठ, और ये पूरा का पूरा डिस्ट्रॉय हो गया, ऐसा क्वेश्चन में लिखा हुआ है, और कोई सेल्वेज वैल्यू नहीं है, और पॉलिसी साठ हज़ार के लिए, तो ये पूरा क्लेम हमको मिल जाएगा। लिख के दिखा देता हूं। Stock available, stock available on the date of fire is equal to बत्तीस हजार, थोड़ी सी डिस्टर्बेंस हो रही बच्चों, टेक्निकल डिफेक्ट है, कोई बात नहीं।
Stock available on the date of fire बत्तीस हज़ार आठ सौ सड़सठ, ये भी आपने निकाला, लेस सैल्वेज वैल्यू, ये आ गया जी loss of loss of stock same बत्तीस हज़ार आठ सौ सड़सठ, क्योंकि सैल्वेज वैल्यू कुछ है ही नहीं। और we know that the insurance policy is of rupees sixty thousand और एवरेज क्लॉज इसमें लगाना नहीं है। We know that the insured value is rupees साठ हजार। Therefore the amount of claim will be the entire amount of loss of stock. Therefore, the amount of claim will be the entire amount will be the entire amount of loss of stock, that is rupees बत्तीस हजार आठ सौ सड़सठ। बच्चों क्वेश्चन टफ था, मुझे अभी भी स्टडी मैट का प्रेजेंटेशन पता नहीं क्यों लग रहा है कि थोड़ा देर में समझ में आएगा, वो टफ रहेगा। ये मेथड जिससे मैंने करा दैट इज कंपैरेटिवली बच्चों इजी, ये कंपैरेटिवली इजी है। बत्तीस हज़ार आठ सौ सड़सठ का क्लेम मिलेगा, एवरेज क्लॉज क्वेश्चन में कहानी लगाने के लिए, और पॉलिसी साठ हज़ार की थी, एक बार चेक कर लूँ, अमाउंट भूल जाता हूँ कई बार। हम्म, थैंक गॉड सही से लिखा है, साठ हज़ार की पॉलिसी है। साठ हज़ार की पॉलिसी थी, बत्तीस हज़ार आठ सौ सड़सठ का नुकसान हुआ, एवरेज क्लॉज है नहीं, लॉस का अमाउंट कम है, पॉलिसी ज़्यादा के लिए है, तो पूरे का पूरा क्लेम मिलेगा। और ये एक एग्जाम्पल भी आ गया जो मैंने थ्योरी पढ़ाई थी अपनी फर्स्ट क्लास में, टोटल लॉस। याद है आपको मैंने लॉस ऑफ स्टॉक में पढ़ाया था टोटल लॉस और पार्शियल लॉस, कि टोटल लॉस, अरे सारी याद आ गई होगी आपको कि अगर टोटल लॉस है, अगर माल जितना गोडाउन में था सारा का सारा डैमेज हो गया, और जो सारा का सारा माल डैमेज हुआ, जो सारा लॉस हुआ, अगर उससे ज़्यादा का हमने पॉलिसी ले रखा है तो वो सारा माल इंश्योरेंस के अंदर कवर्ड है, तो पूरे का क्लेम मिल जाएगा।
मैं याद दिलाऊं, मैंने कहा था कि जो अगर टोटल माल डैमेज हो गया तो वो जो टोटल डैमेज हुआ, जो टोटल लॉस है, इंश्योरेंस वैल्यू उससे ज़्यादा है। पॉलिसी हमने ज़्यादा की ली थी, प्रीमियम ज़्यादा के अकॉर्डिंग दिया था, लॉस कम का हुआ है, भले टोटल हुआ है तो टोटल क्लेम मिल जाएगा। वही तो लिखा है मैंने। एक बार इस भाषा को दोबारा देख लीजिए। We know that the insured value is rupees साठ हज़ार। हम जानते हैं कि इंश्योरेंस पॉलिसी हमने साठ हज़ार की ली थी। देयरफॉर इसीलिए the amount of claim will be the entire amount of loss of stock. जो क्लेम का अमाउंट होगा वो लॉस ऑफ स्टॉक के बराबर होगा, यानी कि बत्तीस हजार आठ सौ सड़सठ रुपए। राइट बच्चों, चलो इस क्लास में हमने ये दो क्वेश्चन सॉल्व करे, दोनों टफ थे, दोनों थोड़े डिफरेंट क्वेश्चन थे बच्चों। अगली क्लास में और दो डिफरेंट क्वेश्चन करेंगे, वहां पर आपके सामने आएगा एबनॉर्मल गुड्स जो अपनी कॉस्ट से भी कम पर बिकती हैं, वहां थोड़ी सी दिक्कत और आएगी। वो दो क्वेश्चन है बच्चों, उनके नंबर हैं, हमने अभी तक जो चार क्वेश्चन करे वो सीक्वेंस में हो गए, 27, 28, 29, 30। अब जो दो क्वेश्चन है वो दो क्वेश्चन आखिरी हैं लॉस ऑफ स्टॉक पॉलिसी के। उसके बाद फिर तीन क्वेश्चन है लॉस ऑफ प्रॉफिट पॉलिसी के। जो अगले दो क्वेश्चन है बच्चों वो हैं 32, 33, सॉरी 31, 32 होगा, क्योंकि हमने 27, 28, 29, 30 करा है ना। यस, 31, 32, ये दो क्वेश्चन है लॉस ऑफ स्टॉक पॉलिसी के एबनॉर्मल गुड्स के। बच्चों नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे और नेक्स्ट लेक्चर में हम एबनॉर्मल गुड्स के बचे हुए दो क्वेश्चन करेंगे, जो कि हमारा केस नंबर थ्री भी है। याद होगा लॉस ऑफ स्टॉक पॉलिसी में तीन केसेस थे। केस वन हमने करा, उसका एक क्वेश्चन करा, केस टू हमने डिस्कस करा, उसके भी क्वेश्चंस कर लिए। अब नेक्स्ट क्लास में केस थ्री करेंगे और उस पर बेस्ड दो क्वेश्चन करेंगे।